नमस्कार, आप देख रहे हैं MNS NEWS LIVE. मैं हूं आपके साथ रोशनी। आइए देखते हैं आज की कुछ खास खबरें। महिला के सिर में अचानक लगी आग, जिसके बेखबर होकर किचन में करती रही काम। सोशल मीडिया पर आए दिन कई हैरान कर देने वाले वीडियो सामने आते रहते हैं, जिन्हें देखने के बाद आंखों पर यकीन पाना मुश्किल हो जाता है। इसी कड़ी में एक चौंकाने वाला वीडियो सामने आया है, जिसमें किचन में काम करते समय एक महिला के सिर में अचानक से आग लग जाती है, लेकिन उसे उसकी भनक तक नहीं होती है और वो अपने काम में व्यस्त रहती है। करीब 40 सेकंड तक महिला के सिर पर आग ही लगी रहती है, उससे बेखबर होकर काम में वह मगन रहती है और काफ़ी देर बाद जब उसे पता चलता है कि उसके होश उड़ जाते हैं और वो किसी तरह से सिर के आगे के आग को बुझाने के लिए प्रयास करती है, जिस वीडियो में नाम के अकाउंट से यह शेयर किया हुआ है और उसके साथ कैप्शन में लिखा है कि मास्टर शेफ शेयर किए जाने के बाद भी अब तक इस वीडियो को 29 के यू व्यूज़ मिले हैं। और वीडियो में देखा जा सकता है कि एक महिला किचन में अंदर खाना बनाती रहती है और वह झुलस कर कुछ निकालती रहती है और इतने में ही उसके सिर पर अचानक से आग लग जाती है। जलते हुए गैस स्टोव पर सर्कस के आते ही महिला के बालों में अचानक आग पकड़ लेती है, लेकिन हैरत की बात यह है कि महिला को उसकी जानकारी तक नहीं होती है। करीब 40 सेकंड बाद जब महिला को अपने सिर पर गर्मी महसूस होती है, तब जाकर उसे पता चलता है कि उसके सर में आग लग गई है और वह झटके से आग बुझाने की कोशिश में लग जाती है, लेकिन तब तक महिला के बाल पूरी तरह से जल चुके होते हैं। एक्टिंग और सुपाना एक तरफ, इरफान तो इससे करते हैं सबसे ज़्यादा मोहब्बत। इरफान खान का जन्म 7 जनवरी उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ था जयपुर में। वह मुस्लिम और पठान परिवार से बिलोंग करते हैं और आज अगर अभिनेता जिंदा होते तो उनका छप्पनवां जन्मदिन मना रहे होते। तो चलिए जानते हैं उनके जन्मदिन के मौके पर अभिनेता से जुड़ी कुछ खास बातें। इरफान खान का पूरा नाम शाहजदाबाद इरफान खान अली है और इसके पता पिता टाइगर का व्यापार करते थे। और इरफान खान की शुरुआती जीवन भले ही संघर्षों से भरा है, लेकिन हिंदी सिनेमा में जो उन्होंने अपनी अदाकारी का कमाल दिखाया है उसे फैंस के लिए काफ़ी भुलाने वाला नहीं था। हालांकि यह बात बहुत कम लोगों को जानते हैं कि इरफान खान सिनेमा का रास्ता काफ़ी बाद ले चुके थे और उसकी सबसे पहली मोहब्बत क्रिकेट थी, लेकिन अफसोस यह था कि वह मोहब्बत अधूरी ही रह गई। इरफान खान की क्रिकेट का बेहद शौक था और वह क्रिकेट की दुनिया में ऑलराउंडर रहे थे। और सिर्फ इतना ही नहीं, नहीं जयपुर में भी टीम में वह युवा खिलाड़ी थे और इसी के दौरान युवा स्थल पर उन्होंने बीसीसीआई के एक घरेलू टूर्नामेंट में भी काम किया था। और उसने सा-, छः सौ रुपये होने के कारण वह टूर्नामेंट में हिस्सा नहीं ले पाए थे। दरअसल इरफान खान को एक शहर से दूसरे शहर के लिए क्रिकेट टूर्नामेंट के लिए जाना जाता था, लेकिन उस समय उनके पास पैसे नहीं थे। इसी बात का खुलासा इरफान खान ने 2014 में एक इंटरव्यू के दौरान किया था। इरफान खान ने हिंदी सिनेमा को एक नए बढ़कर एक फिल्म दी थी और उन्होंने Angrezi medium, Hindi medium, the lunch box, Piku, Billu barber, Qarib Qarib single और इतनी बेहतरीन फिल्में उन्होंने बॉलीवुड को दी है। बता दें कि फिल्मों में भी उन्होंने अदाकारी से सबका मन लुभाया है। फरहान खान, इरफान खान को पहले कैंसर हुआ था और जब वह कैंसर से ठीक होकर लौट गए थे तो उनतीस पर 29 अप्रैल 2020 को उनको कोलन इन्फेक्शन की जान थी और इसी के कारण उनकी मौत हो गई थी। फराह की खातिरदारी में एक टांग पर खड़े रहे जयपुर होटल स्टाफ। फरहान खान ने अपने इंस्टाग्राम पर जयपुर के रेस्टोरेंट का एक वीडियो साझा किया है, जिसमें उन्हें गले में फूल और माला लगाए हुए देखा जा सकता है। जैसे वह अंदर आती है, उन्हें नमस्ते करते हुए एंट्री करती है तो होटल का पूरा स्टाफ हाथ जोड़कर राजस्थानी बोली में उनका स्वागत करता है और जबकि फराह खान इन देखकर चौंक जाती है और आखिरी पूरा होटल खाली क्यों है। वह कहती है कि वाह, इतना बड़ा रेस्टोरेंट, लेकिन इसमें कोई लोग नहीं। इसके बाद रेस्टोरेंट कर्मचारी उन्हें बताते हैं कि आज यह खास तौर पर आपके लिए खाली किया गया है। खास तौर पर उन अपने स्वागत के खुले रेस्टोरेंट को देखकर फराह खान काफ़ी हैरान हो जाती है। इसके साथ ही वह मज़ेदार अंदाज में कहती है कि यह पूरा रेस्टोरेंट मेरे स्वागत के लिए खोला गया है, वाह, लेकिन मैं कौन भर, बिल कौन भरेगा। वीडियो को शेयर करते हुए फराह खान ने रेस्टोरेंट और उसके स्वागत के लिए शुक्रिया कहती है। फरहान की वीडियो शेयर करते के बाद ही कैप्शन में लिखा था, आप जानते हैं कि जयपुर हॉस्पिटलिटी हॉस्पिटैलिटी जब वह सिर्फ आपके लिए एक रेस्टोरेंट खोलते हैं, धन्यवाद। अब इस वीडियो पर यूजर्स ने प्रतिक्रिया दिखाना भी शुरू कर दिया है। अभिनेत्री गौहर खान ने फराह खान के पोस्ट पर कमेंट किया है, वंडरफुल। वहीं एक प्रशंसक ने चुटकी लेते हुए बताया है कि आपके पति कहाँ है और इसी तरह से दूसरे यूजर ने लिखा है कि पूरा आपके लिए खुला है फराह खान मैम, और तो डांस हो जाए। इसी तरह से एक अन्य ने प्रतिक्रिया दी है कि कुरखिया से मस्त है और खाकर जो सो जाओ, और वही सबको प्रशंसक देके अभिनंदन करो। अब आप हमारे चैनल को अपने मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS NEWS TV app download करें। इंस्टा लिंक, ट्विटर, हाईक्यू, फेसबुक और कई सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इस यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। आप हमारे चैनल को लाइव भी देख सकते हैं W W dot M N S news T V dot com पर। फिलहाल वक्त चला दर्शकों को ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम खबरें। बने रहिए MNS NEWS पर। नमस्कार।
ये है MNS NEWS नेटवर्क।